आप सभी दोस्तों को नमन, प्रणाम, वंदन, अभिनंदन, हार्दिक स्वागत है आपका एक बार फिर से इस YouTube चैनल पे, जहाँ पे आप जानते हैं अपने सपनों का फल। तो दोस्तों, भविष्य में सभी के जीवन में कभी अच्छा कभी बुरा तो होता ही है और उसी की सूचना देते हैं हमें सपने। तो ज्योतिष शास्त्र क्या कहता है, सपने में पिंजरा देखना, इसका अर्थ आइए जानते हैं। दोस्तों, यदि आपने भी स्वप्न में पिंजरा देखा है तो ये सपना आपके लिए संकेत करता है। यदि खाली पिंजरा है, पक्षी नहीं है, तो ये सपना शुभ माना जाता है। इसका आना आपके जीवन की कठिनाइयों, परेशानियों को ख़त्म होने का संकेत मिलता है। यदि आपने बंद कैद पक्षी पिंजरे में देखा है तो ये सपना शुभ नहीं है। इसका अर्थ है कि आपके जीवन में जो कार्य बाधित हैं भी बाधित रहेंगे और इसके साथ साथ परेशानी भी हो सकती है। बंद पिंजरा देखना अशुभ माना जाता है। आ, अगर खाली पिंजरा देखा है तो ये शुभ माना जाता है, पक्षी है तो अशुभ माना जाता है। खुला पिंजरा आपने देखा है तो ये सपना कार्य पूरा होने, कार्य नया कार्य होने का भी सूचक कहा जाता है। तो मित्रों, ये था सपने में पिंजरा देखना, उसका शुभ अशुभ फल। एक और जानकारी के साथ जल्द ही हाजिर होते हैं। नमस्कार, बहुत बहुत आप सभी दर्शकों का धन्यवाद।